हर सुबह उठते ही हमारे पास बस एक ही परेशानी होती है कि आज बच्चे को लंच बॉक्स में क्या दिया जाए या फिर आज नाश्ते में क्या बनाएं। तो चलिए इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और बनाते हैं आज एक बहुत ही चटपटा सा नाश्ता जो कि कम समय में बनकर तैयार होता है, टेस्टी भी है और काफ़ी हेल्दी भी है, जिसे हम बहुत जल्दी बच्चे को बनाकर टिफिन में दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आलू और सूजी से बने इस हेल्दी और चटपटे नाश्ते की तैयारी। तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे एक कप सूजी, मोटा या पतला आप कोई सा भी ले सकते हैं, और इसमें हम दो बड़े चम्मच दही डालेंगे। दही आप स्किप भी कर सकते हैं अगर ना हो तो। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेते हैं और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर हम दो कप पानी डालेंगे। जिस कप से हम सूजी का मेज़रमेंट किए थे उसी कप से दो कप पानी ऐड करेंगे। अब हम इसे अच्छे से विस्क से चला लेते हैं और इसे थोड़ी देर के लिए रहने देते हैं, जिससे सूजी पानी में अच्छे से फूल जाएगा। अब दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हम चार से पाँच उबले हुए आलू लेंगे। इसे मैश के ले लें या फिर आप इसे ग्रेटर से ग्रेट करके भी ले सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड करते हैं। हम एक बहुत ही चटपटा मसाला बना रहे हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे और थोड़ा सा ही डालते हैं काला नमक। तो सावधानी से नमक डालें क्योंकि हम पहले घोल में भी नमक डाल चुके हैं, तो इसका ख्याल रखें। अब इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डालते हैं, लगभग आधा चम्मच के करीब, और डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। आप हरी मिर्च भी बारीक काट के डाल सकते हैं, और थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे जो इसे चटपटा बनाएगा। एक बारीक प्याज काट के डालते हैं। अमचूर पाउडर की जगह आप जो है वो चाट मसाला भी यूज कर सकते हैं, और फ्रेश धनिया डालते हैं इसमें। तो चलिए अब इन सभी को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये एक बहुत ही टेस्टी और चटपटा मसाला आलू का बनकर हमारा तैयार होगा। आप चाहे तो आलू को फ्राई करके भी ले सकते हैं, लेकिन सुबह थोड़ी जल्दबाजी होती है तो हम इसे बस इसी तरह यूज़ करेंगे। तो देखिए ये मसाला रेडी है बनकर। अब एक कढ़ाई या पैन गरम करते हैं। उसमें हमें बस एक चम्मच सरसों का तेल डालना है और इसमें एक चम्मच हम काले वाले सरसों के दाने डालेंगे। तो इसे तेल में अच्छे से चटक जाने देते हैं और फिर इसमें ऐड करेंगे आठ से दस जो है वो कड़ी पत्ता। इसे हम काट कर डालते हैं इसमें। थोड़ा सा इसे हम चला लेते हैं जिससे कि इस कड़ी पत्ते का फ्लेवर जो है वो तेल में बहुत अच्छे से आ जाएगा। फ्लेम हम लो रखेंगे क्योंकि ये सरसों के दाने बहुत उड़ते हैं, तो लो फ्लेम में ही अब हम इसमें डालते हैं आधा चम्मच लहसुन पेस्ट और थोड़ा सा हल्दी। इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ध्यान रहे कि लहसुन हमें जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा इसे हम चला लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे सूजी के घोल को। तो इसे अच्छे से चला के हम डालते हैं इसमें। थोड़ा सा सूजी नीचे बैठा हुआ है तो और आधा कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिलाकर हम डाल देते हैं कढ़ाई में। लगातार इसे हम चलाते रहेंगे। फ्लेम को हम अब मीडियम कर लेते हैं। तो लगातार चलाते रहने से सूजी जो है वो देखिए इस तरह से गाढ़ा होने लगता है। तो हमें सूजी को बढ़िया से इसमें पका लेना है।
तो सूजी बहुत जल्दी ही गाढ़ा हो जाता है और अच्छे से देखिए ये पक भी जाता है। तो कंसिस्टेंसी हमें बिल्कुल इस तरह की रखनी है, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा होगा। तो बस इसी स्टेज पर हम अब गैस बंद करते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा इसे ठंडा नहीं करना है। अब ये देखिए आलू का मसाला जो बनाए थे उससे हम ये छोटी छोटी गोली बनाकर तैयार कर लेते हैं। अब हाथ में तेल लगाएंगे और नींबू से थोड़ी बड़ी साइज की हम सूजी की एक लोई ले लेते हैं। हाथों से इसे चिकना करेंगे, बीच में थोड़ा इस तरह से स्पेस बनाएंगे और उसमें डालते हैं आलू के एक बॉल्स को। चारों तरफ से हम इसे अच्छे से सील कर देंगे। बहुत आसानी से ये हो जाता है और एकदम देखिए ये चिकना हो जाएगा। तो आप इससे गोल या लंबा कोई सा भी शेप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो गोल बनाना बहुत आसान होता है। तो बस इसी तरह से हम सारे सूजी से इस तरह के बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। ध्यान देना है कि हमें सूजी को बिल्कुल ठंडा नहीं होने देना है, नहीं तो फिर ये बहुत अच्छे से चिकना नहीं होता है। हल्के गर्म सूजी से ही हम इस तरह के सारे बॉल्स बनाकर तैयार करते हैं। तो बहुत हेल्दी ये नाश्ता है बच्चों के लिए। तो आप इसे या तो फ्राई कर लें या फिर देखिए इस तरह से हम अप्पे मेकर में थोड़ा सा तेल डालकर इसे सिर्फ सेक लेंगे। तो एकदम कम तेल में भी ये बनकर तैयार हो जाता है। तो सभी बॉल्स को हम इस तरह से अप्पे मेकर में डालते हैं। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तो थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे चम्मच से इस तरह से घुमाते हुए चारों तरफ सेक लेते हैं। तो बहुत कम तेल में, बस एक से दो चम्मच तेल में ही ये हमारा नाश्ता रेडी हो जाता है, जिसमें स्वाद भी है और सेहत भी। तो हल्के गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे बस सेकेंगे। ये काम भी बहुत जल्दी हो जाता है, नहीं तो बस आप तेल गरम करके इसे फ्राई भी कर सकते हैं। तो देखिए ये कितना टेस्टी देखने में लग रहा है। Suji और आलू से बना ये हेल्दी नाश्ता तैयार है। बहुत ही ये देखिए सॉफ्ट होता है और एकदम स्वाद में लाजवाब। तो बच्चों को टिफ़िन में बना के देखिए, देखिए बच्चे एकदम टिफ़िन चट करके आएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी बताई ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें।